तो दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। The perfect study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो हम आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि B.Ed योग्यता को लेके तमाम जो भ्रमित करने वाली वीडियोज फैलाई जा रही हैं, इन्फॉर्मेशन फैलाई जा रही हैं, उनसे आप लोग सतर्क रहिए। उन इन्फॉर्मेशनों के प्रति आप थोड़ा सा जागरूक रहिए। तो आज हम लोग अपने इस वीडियो में B.Ed एलिजिबिलिटी को लेकर सुप्रीम कोर्ट का नया जजमेंट, नया जजमेंट कहें या फिर 2023 में जो जजमेंट आया था उसके स्पष्टीकरण में सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर क्या कहा है, इस पे हम लोग समझेंगे। B.Ed के कौन से स्टूडेंट इससे प्रभावित होंगे जो B.Ed कर रहे हैं या B.Ed कर चुके हैं या B.Ed करके गवर्नमेंट जॉब हासिल कर लिए हैं, उन स्टूडेंटों के लिए तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन समझेगा। अच्छा, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले में क्या और ऐड होना चाहिए था, थोड़ा सा ये भी हम लोग समझने का प्रयास करेंगे ताकि आपके सारे डाउट अच्छे से क्लियर हो जाएं। ठीक है, सबसे पहले यदि हम लोग बात करें कि ये जो नया जजमेंट कह लें या फिर स्पष्टीकरण कह लें, ये किन स्टूडेंटों के लिए है, तो जो B.Ed करके गवर्नमेंट जॉब प्राप्त कर लिए हैं उन स्टूडेंटों के लिए सुप्रीम कोर्ट का ये नया जजमेंट है। और इसमें यह बोला गया है कि जो भैया आपके 11 अगस्त 2023 को फैसला आया कि B.Ed जो है वो पीआरटी के लिए एलिजिबल नहीं है, उसमें एक तरीके से कुछ कमियां दिखाई दे रही हैं इसके करिकुलम में, जो कि ऐसा कुछ है नहीं। तो ऐसा माना जा रहा था कि जो लोग जॉब पा गए हैं 2023 के आसपास उनकी जॉब यहाँ पे जा सकती थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल स्पष्ट कर दिया है कि यदि आप 2023 से पहले पहले यानी अगस्त 2023 से पहले पहले B.Ed के थ्रू गवर्नमेंट टीचर बन गए हैं तो आप भैया बिल्कुल सेफ जोन में हैं, आपको किसी प्रकार की आपके जॉब पे समस्या नहीं है, आप पे किसी प्रकार का आक्षेप नहीं लगाया जा रहा। ठीक है, तो यानी जो लोग जॉब पा गए बिल्कुल सेफ हैं। अच्छा, एक पॉइंट और यहाँ पे आप लोग समझिएगा कि इस फैसले में और क्या होना चाहिए था, यानी इस फैसले में और क्या ऐड होना चाहिए था, ये थोड़ा सा और यहाँ पे वैल्यूबल हो जाता। अच्छा, एक बात बताइए बाबू कि जो लोग 11 अगस्त 2023 से पहले पहले B.Ed करके गवर्नमेंट जॉब प्राप्त कर ली है वो बिल्कुल सेफ हैं, लेकिन उन्हीं के साथ उन्हीं के सहपाठी किसी कारणवश मान लीजिए गवर्नमेंट जॉब नहीं पाए हैं, गवर्नमेंट टीचर नहीं बने हैं, तो उनका सर्टिफिकेट बिल्कुल अमान्य है, यानी वो पीआरटी के लिए एलिजिबल नहीं है। सेम डिग्री सेम कोर्स के माध्यम से जो लोग जॉब पा गए हैं वो तो एलिजिबल हैं, जो लोग जॉब नहीं पाए वो एलिजिबल नहीं है। धन्य भैया ऐसे फैसले को। अब ऐसे फैसले को क्या ही कहा जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, मानना तो पड़ेगा भाई, सर्वोच्च न्यायालय का है। आप ही सोचिए अपने लेवल पे, अपने स्तर पे बाबू, कि जो लोग 2023 के पहले पहले सेम कोर्स के माध्यम से जॉब पा गए हैं उनका तो बिल्कुल भैया एकदम सर्टिफिकेट वैलिड है, वो पीआरटी में पढ़ाने के लिए मान्य है। लेकिन जो स्टूडेंट अभी B.Ed कर रहे हैं या B.Ed कर चुके हैं उनका सर्टिफिकेट पीआरटी में मान्य नहीं होगा। ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है भाई, आप अपने आधार पर इसका निर्णय लगा सकते हैं, इसका अनुमान लगा सकते हैं।
कम से कम सुप्रीम कोर्ट के फैसले में क्या होना चाहिए था कि जो लोग दो हज़ार एक, अ, कि 2023 तक B.Ed में एडमिशन ले लिए हैं, उन जो भी आगामी वैकेंसीज आएंगी उनमें वो अप्लाई कर सकते हैं। यानी 11 अगस्त 2023 तक जो लोग B.Ed में एडमिशन ले लिए हैं वो पीआरटी के लिए एलिजिबल है। इसके बाद भैया बच्चे अपने अपने स्वेच्छा अनुसार चाहे तो वो आपके यहाँ पे डीएलएड करें या फिर चाहे तो वो यहाँ पे B.Ed करें, वो उनकी स्वेच्छा पे अ-, अ, निर्भर करता है। तो ये इनके फैसले में ये होना चाहिए था, हम ऐसी उम्मीद लगा के चल रहे थे हम लोग। बाकी तमाम आप ऐसे चैनल ऐसी ऐसी वीडियोस देख रहे हैं, पीआरटी B.Ed से बाहर हो गया, B.Ed योग्य नहीं है, ब्रिज कोर्स आ गया, तमाम ऐसी इंफॉर्मेशन जिनका कोई आधार नहीं है। तो ऐसी इंफॉर्मेशन से आप लोग बचिए। उम्मीद करते हैं आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। और ऐसी उम्मीद हम लोग लगा के चल रहे हैं कि जो 2023 यानी 11 अगस्त 2023 से पहले पहले जो लोग एडमिशन ले लिए हैं उनके बारे में सुप्रीम कोर्ट एक बार और सोचेगी, एक बार और स्पष्टीकरण देगा भाई कि आगामी भर्तियों में ये लोग मान्य होंगे। ऐसा हम लोग उम्मीद चला, लगा के चल रहे हैं। और यदि ऐसा नहीं होता है तो जो B.Ed के स्टूडेंट हैं इनको जूनियर के लिए बिल्कुल एलिजिबल कर दिया जाए। एलिजिबल कहने का मतलब है कि जो डीएलएड के माध्यम से या फिर डीएलएड के टीचर को जो जूनियर में प्रमोट कर दिया जाता था वो प्रमोशन को रोका जाए और B.Ed के थ्रू उन पदों पे भर्ती की जाए। ऐसी उम्मीद लगा के चल रहे हैं और ऐसा देखने को भी मिलेगा आगे। और जो स्टूडेंट B.Ed किए हैं वो टीजीटी के लिए तो भैया एलिजिबल है, साथ में अब पीजीटी का जो वैकेंसी आएगी उसमें B.Ed सर्टिफिकेट माना, माना जाएगा और एलिजिबिलिटी CTET के द्वारा ये निर्धारित की जाएगी। जैसे CTET आप देते थे तो पीआरटी और जूनियर की वैकेंसीज में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो जाते थे, उसी प्रकार से जब आप एक तरीके से CTET के थ्रू आप पीजीटी और टीजीटी के जो एक तरीके से प्रारंभिक चरण होते हैं उन, उनमें यदि क्वालिफाई होते हैं तो आगामी एग्जाम आप मेन एग्जाम दे सकते हैं। ऐसी उम्मीद करेंगे हम लोग आगे आगामी देखने को मिले जो B.Ed धारक हैं या फिर B.Ed डिग्री को हासिल किए हैं। उम्मीद करेंगे ऐसी कुछ चीजें जरूर परिवर्तन देखने को मिलेंगी, बहुत जल्दी परिवर्तन देखने को मिलने वाली है। तो आपको बिल्कुल बाबू परेशान नहीं होना है। आपके पास टीजीटी पीजीटी के साथ साथ आपको जूनियर में भी मौका मिलने वाला है, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। और जो डीएलएड वाले स्टूडेंट हैं उनका पीआरटी में जूनियर में तो बिल्कुल वो अप्लाई कर ही सकते हैं, ठीक है। तो आपको बिल्कुल अपने में ये नहीं कि मार झगड़ा करना, अपने से बिल्कुल द्वंद्वता रखनी है। प्रेम भाव सहानुभूति के साथ आप लोग जो भी कोर्स कर रहे हैं करते रहिए। और हम यही रिक्वेस्ट करेंगे कि तमाम इंफॉर्मेशन जो इस प्रकार की आती है भ्रमित करने वाली, उनसे आप लोग थोड़ा सा बचने का प्रयास करिए बाबू, ठीक है। तो ये B.Ed क्या, B.Ed को लेकर सुप्रीम कोर्ट का नया जजमेंट क्या था, उम्मीद करते हैं ये भी क्लियर हो गया होगा। जो इन जॉब हैं, जॉब अभी कर रहे हैं, उनके लिए स्पष्टीकरण है, किसी प्रकार की समस्या उनके सामने नहीं आएगी, उनका जॉब वगैरह नहीं जाएगा। और इस फैसले में थोड़ा सा ऐड होना चाहिए था कि जो 2023-25 बैच के स्टूडेंट हैं और यहाँ पे 2000 जो 22-24 बैच के स्टूडेंट हैं उनको, या फिर 2023 में जो एडमिशन ले लिए हैं इससे पहले B.Ed कर लिए हैं उनको तो कम से कम आपके पीआरटी में भैया शामिल करना चाहिए था।
प्राइमरी टीचर में या प्रारंभिक चरण में? तो उम्मीद करते हैं ये फैसला ऐसा होना चाहिए था और आगामी जब भी इस प्रकार के स्पष्टीकरण आए तो ऐसी चीजों को शामिल करे सुप्रीम कोर्ट। चलिए उम्मीद करते पूरी इन्फॉर्मेशन आप लोग समझे होंगे। मिलते हैं हम लोग अपने क्लास में नई वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। कोई डाउट वगैरह हो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। आप सभी भाई बहन को जय हिंद, जय भारत।